असलामों अलेकूं, welcome to GFX Mentor, मैं आपका टीचर इम्रान, आज बड़ी एक्साइटिंग सी चीज लेकर आगया हूँ, जी हाँ, थोड़ा सा लेट जरूर हूँ, लेकिन यार, illustrator का 3D है, याने CC 2022 का 3D फीचर, यार, तुआ ये स्टार्ट करते हैं, All right, welcome back, so first of all, तो ये के, ये जो illustrator में 3D का जो नया फीचर है, ये CC 2022 में है, इससे पहले वाले वाले वर्जन में नहीं है, तो प्लीज, if you haven't updated येट, तो प्लीज अपडेट कर दे, and let me show you, new splash screen बहुत खुब सुरह तायार, ये है भाईया, नया वाला illustrator, और मैं यहां से new file ले रहा हूँ, and I just want RGB colors, RGB colors में आपको पता होगा कि, colors बहुत जादा vibrant किसम के आ रहे होते हैं, तो yes, but printing के लिए नहीं यूज होता, that's okay, all right, so ये हमारा illustrator का नया version, and एक छोटी सी चीज में आप लोगों को बता दूँ कि, यहां पर अगर आप left side पर देखें, तो मेरे पास ठीक ठाक tools आ रहे हैं, अगर आपके पास ना आ रहे हों, तो window में जाएं, work space में जाएं, and essentials classic पे रखते हैं, by default आपका essentials होता है, जिसमें tools कम आ रहे होते हैं, यह work space आप यहां से भी switch कर सकते हैं, top right corner पे यह रहा, essentials classic, and let's make some things, so by default आपके पास एक black straw का रहा होता है, मैं इसको हटा रहा हूं, fill में मैं कोई सभी एक color ले ले लेता हूं, and कोई अच्छा सा color ले ले लेते हैं, and yes, so, यह मैंने एक simple सा box बना दिया, so classic में अगर आप जाते थे, तो 3D and materials नहीं आ रहा होता था, simple 3D आ रहा होता था, revolve वगरा, यहां पर सारी चीज़ आ रही होती है, 3D classic यह रहा है आपके, ठीक है, and अगर मैं extrude and bevel पर जाता हूं, तो सबसे पहले तो यह होता है, कि यार, एक यह आपके पास panel आ जाता है, 3D and materials, and यहां पर आपके पास options दिये हुए है, plane अगर आपको चाहिए, अगर आपको extrude करना है, तो यह आपका हो गया, extrude, depth आप इसकी यहां से कम यह ज्यादा कर सकते हैं, एक छोटी सी चीज़ मैं आप लोगों को बता दूँ, कि अब यहां 3D में कुछ extra features जो हैं वो बहुत जबदस किसम के आ चुके हैं, number one, year apart, this is render and ray tracing, now, इसको अभी हम on नहीं करेंगे, because थोड़ा सा heavy है यह, थोड़ा सा, and यह आपकी depth हो रही है, आप इसको rotate करना चाह रहे हैं, तो rotate करने के लिए दो तरीके हैं, एक तो यह, कि यहां पर इस panel में देखें, तो occupy पस यहां पर options दिये हुए हैं, और इसके through भी आप rotate कर सकते हैं, plus आप एक और चीज़ कर सकते हैं, कि mouse आप इसके ओपर लेकर है, take your selection tool, और उसके बाद अगर आप center में देखें, तो एक circle बना वा रहा है, now, इस circle में अगर आ X axis को rotate कर सकते हैं, अगर आप Y axis पर जाते हैं, तो Y axis को rotate कर सकते हैं, और अगर आपको Z axis rotate करना है, तो यहां circle पर आखर कर कर सकते हैं, ठीक हैं, एक चीज़ अगर आप note करें, कि मैं जब इसको rotate कर रहा हूं, तो यह low quality result दे रहा होता है, yes, this is just for preview, जैसे आप छोड़ेंगे, यह high quality result आपको देने लगेगा, now, नीचे आजाएं, तो depth के बाद ही आपके पास यहां पर दिया हुआ है, कि either आपको यह cap रखना है नहीं, इस पर cap on है, अगर मैं cap off कर दूँ तो यह bीच से hollow हो जाएगा, और इसको आप यह रोटेट करके देख सकते हैं, this is hollow, चेक है, नी यह रोटेट वाले face पर ही आपको bevel दे रहा होगा, मैं रोटेट से zoom out किया है, और bevel, width कितीनी रखनी है, यहां से आप adjust कर सकते हैं, प्लस, इसकी height कितीनी है, वो भी आप adjust कर सकते हैं, ठीक है जी, this is something very cool, let's go for rounded, और अब यह एक rounded सा bevel आ चुका है, एक चीज़ मैं मिस्ट कर रहा हूँ, जो पराने वाले 3D में था, वो था perspective, वो यहां पर मौजूद नहीं है, for some reason, I don't know, future में शायद आजाए अपडेट, लेकिन अभी नहीं है, anyways, bevel जो आपने दिया हूँ है, उसको अगर आप repeat करना चाहें, तो आप मजीद रिपीट कर स हैं, इसको मैं अगर delete कर दूँ, और let's say, उसकी जगा एक circle बना देते हैं, और फिर मैं इसको extrude करता हूँ, तो of course, यह result है, depth आप चेंज कर सकते हैं, it will create a cylinder, bevel on कर देता हूँ, round कर देता हूँ, बलकर और भी different हैं, जरा इनको देख लें, बहुत interesting किसम के हैं, and shadows बहुत excellent आ है, so yeah, this is cool, width कम कर दिये मैंने, और height भी कम कर दिये, and साथी साथ repeat कर देते हैं, I think, जब आप repeat करते हैं, तो थोड़ा सा यह height वगरा को adjust कर दीजेगा, and this is it, this is so cool, now, एक और शीज, blend inside अगर आप करते हैं, bevel inside अगर आप करते हैं, तो यह अंदर की तरफ चले जाएगा, now, अगर अगर आपको लग रहा है कि यार, बहुत ही low quality का result आ रहा है, तो हाँ, बिलकुल low quality का result है, और यहाँ पर हम add करते हैं, हमारे पास यह चीज, now, अगर इस drop down पर click करें, तो आपके पास option आ रहा है, ray tracing का, ray tracing अगर आप on करते हैं, तो आपको बहुत ही realistic कि लाइटिंग materials दिखने शुरू हो जाएंगे, तो जैसे आपने इसको on किया, और यहाँ से आप high resolution कर लें, quality, तो yes, there is a big difference, और अगर मैं इसको off करूं, तो थोड़ा सा आपको difference feel होगा, खेर, इस वक्रेंटली, इसमें इतना बड़ा difference feel ही है, लेकिन, देखें, zoom करके मैं आपको दिखा र करते हैं, तो उस वक्त आपको low quality का preview दे रहा होता है, जैसे आप छोड़ते हैं, तो वो उसको properly render करके दिखा रहा होता है, this is amazing, alright, नीचे आजाएं, तो again यहाँ पर आपके पास rotation वगरा दिया हुआ है, alright, let's go for something else, this was extrude, and then फिर हमारे पास आता है, rotate, now rotate, usually आपने पहले भी देखा होगा, so for example, मैं एक pot बनाना चाह रहा हूँ, and somewhat like this, ठीके जी, और मैं इसको stroke रख रहा हूँ, खाली, और let's increase the size of the stroke, मैं यहाँ से इसका stroke का weight बढ़ा रहा हूँ, say around 8 points, और stroke को मैं rounded कर रहा हूँ, ठीके जी, and let's have some pot color, terracotta वाला जो color होता है, show options, and, yep, this is good, and इसको मैं revolve करूँगा, now revolve जैसे हैं आप करेंगे, यह आपको एक pot बना के देदेगा, this is so easy, so, so, so easy, and, yeah, this is amazing, अच्छा जी, अब इसमें अगर आप देखें, तो आपके पास offset का भी option, offset का यह है कि जो इसने revolve किया है, उन्साहरे 20 से hole हो जाएगा, so, मैं offset नहीं करना चाहरा हूँ, जीरो कर रहे हैं, ताके pot पूरा complete बना रहा है, and इसको थोड़ा सा, यह rotate कर रहा हूँ, this is it, now, एक और option है कि आप left edge पे करना चाहरे हैं, right edge पे, of course, left edge पे हम करना चाहरे हैं, and अगर मैं इस पर यह on कर दूँ, तो देखें, बहुत ही fine quality की shine highlights, amazing result आ रहा है न, this is so cool, now, अभी हम जाते हैं आगे, और इसमें lighting के भी features देखेंगे, but, और भी मज़े की चीज़े हैं, पहले हूँ देख ले, let's go for materials, मैं इसका यह off कर रहा हूँ, तो सही है, and let's go for materials, और materials में हमारे पास धेर सारे materials यहां दिये हुए, so, substance 3D, Adobe का एक और application, और यह उसी के materials मौजूद हैं आपर, और अगर आप देखें तो, ओ, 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 और अगर इसको मैं high quality result देखें तो, तोड़ा सा और realistic हो जाता है, anyways, नीचे आ जाएं, तो आप आपके पास materials की कुछ properties दी हुई हैं, जैसे कितनी resolution का material है, so, अभी इसको हम 1024 पर ही running देते हैं, color variation अगर मैं कम करूँ, तो यह आपको थोड़ा सा difference feel होगा, I think, हाँ, बिलकुल हो रहा है, बिलकुल हो रहा है, अच्छा जी, roughness, कितना rough है, और कितना नहीं है, so, yes, यह जैसे आपके जो speculars हैं, वो आ रहे हैं, और अगर मैं इसको high resolution में करूँ, तो उफ, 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 रेट रेस सम्टाइम्स अच्छा लगता है, सम्टाइम्स बुरा लगता है, बारहल, आपके पास बहुत सारे इसमें features दिये हुए हैं, आपका कितना हद तक material इसके उपर affect कर करेंगा, सही है, इसको थोड़ा सा explore कीजेगा, मैंने भी honestly बहुत जादा इसको explore नहीं किया है, but something amazing, एक चीज़ और यहां पर मैं बता दू, material properties, अगर आप material को offset करना चाह रहे हैं, मतलब shift करना चाह रहे हैं कहीं और, so x axis पे offset कर रहे हैं, यह y axis पे offset हो रहा है, rotation, अगर dense material आपका लग रहा है, so sometimes इसमें से scene नजर आना शुरू हो याती है, जो के मुझे नहीं अच्छी लगती, हाँ, इतना बढ़ा दें तो तो सही है, this is good, well, हम दूसरे भी materials इस पे apply करके देख सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, and let's go for some metal, like this, or maybe this, yes, so cool ना, so metallic भी है, और wooden भी है, बहुत सारे यार, see, this is amazing, great, great, now, apart from this, materials में, आपको एक और शोड़ी सी चीज़ बता दूं कि आप कुछ materials डाउनलोड भी कर सकते हैं, जैसी कि मैंने डाउनलोड किया हुए, और this is go, wiper, जो snake होता है, उसका है material, let's increase the density, and yes, so cool, now, यह बता दूं आप लोगो कि यह material आप डाउनलोड कहां से करेंगे, यहां नीचे आपके पास दो बटन्स दिये हुए, सही है, find more materials on substance 3D assets, और find more materials on substance 3D community assets, एक छोटी सी चीज़ बता दूं, substance 3D की अपनी subscription है, so of course, वो subscription मेरे पास भी नहीं है, मेरे पास सरफ Adobe CC की subscription है, लेकिन यहां पर अगर मैं जाता हूँ, तो यहां पर हमें free materials मिल जाते हैं, let me show you, so यह सारे materials available हैं, आप इनको download कर सकते हैं, और इनको use कर सकते हैं, तो जो मैंने snake वाला जो मैं use करा था, वो यह वाला था, कुछ rubber tire वगरा के भी मैंने download किये थे, but I don't know, वितने अच्छे लगे नहीं, rocks हैं और इस तरह के बहुत सारे patterns हैं, जो के materials हैं, जो के आप use कर सकते हैं, anyways, let's download this, और, sbsar file format होता है, याद रखिएगा, यह download हो जाए, फिर हम इसको use करते हैं, मेरे पास download के फोल्डर में आ रहा है, ठीक है जी, अब मुझे वो जो मैंने download किया material वो load करना है, तो simply यहाँ पर यह add new material पर जाएंगे, and let's go to downloads वाला folder, यह रा, open, और यह यहाँ पर load होना है, शुरू हो जाएगा, लाए करें, यहाँ तक होने के बाद, मैं इसकी resolution थोड़ी और बढ़ा रहा हूँ, तक हज़रा high quality result आए, वैसे ना भी बढ़ा हैं तो कोई मसला नहीं है, lighting पर आजाएं, तो हमारे पास सब lighting यहाँ पर मौझूद है, different type की, by the way, यह याद रखीगा, ray tracing अगर मैं on करता हूँ, तो यह थोड़ा सा flat आपको दिखेगा, कोई मसला नहीं है, let's change the lighting, यह आपके पास कुछ lighting मौझूद हैं, किस तरह की आप यूज़ करना चाहरा है, and light की intensity आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं, या घटा सकते हैं, ठीक है, rotation light की, कि लाइट कितना उपर है या नीचे है, यह आप change कर सकते हैं, plus light की height, कितना light करीब है या दूर है, ठीक है, अब अगर और से देखें, तो यह जो हमारा material था, उसका seam यहाँ पे नज़र आ रही है, but that's okay, कोई मसला नहीं चलेगा, softness थोड़ी सी कम कर रहा हूँ, या बलके, अगर आप softness बढ़ाते हैं, तो light body soft सी आएगी, anyways, यह आपका ambient light है, ambient light मतलब देखे रहे हैं, जैसे यह back वाला जो जहाँ, अधेरे वाला पार्ट है, उसमें थोड़ी सी रोशनी, अगर यह मैं बढ़ा दूँ, तो रोशनी हर जगा बढ़ जाएगी, लेकिन अगर मैं इसको कम करूँ, तो contrast बहुत जादा बढ़ जाएगा, एंड अगर इसका shadow चाहिए हमें, तो shadow on कर लें, और यह अब आपके सामने, shadow बहुती घटिया सा आ रहा है, वो इसलिए आ रहा है क्यूंकि, दो मसले, एक तो behind the object, पहली चीज़ तो मैं इसको below object कर रहा हूँ, सही है, दूसरा मसला यह कि यह shadow cut बार, shadow bounds को हम बढ़ा सकते हैं, ठीक है, नाव, problem यह है कि हमारी light बहुत नीचे है, तो यह जो light की height है, इसको मैं थोड़ा सा उपर कर रहा हूँ, और light की intensity, light की rotation, और height, थोड़ इसी यहां पर ले आते हैं, तो अब अगर आप देखें, तो बहुत ही realistic किसम की चीज़ हमारे सामने बन के आ गई है, और अब इसको मैं अगर यहां से, यह on कर दूँ, rate tracing, ठीक है, और high, तो, yeah, this is kind of good, तो इतना बड़ा difference, शहएद आपको ना देखें, लेकिन, see, this is taking some time to render, क्योंकि आप materials भी हैं, light के shadows भी हैं, और बहुत सारी चीज़ ऐसी हैं, जो कि हमने इस पर लगाई भी हैं, and see, this, काफी हद तक realistic सा, आपके सामने, result आना शुरू हो जाता है, so, यह जो ambient light है, इसको मैं थोड़ा काम कर रहा हूँ, because, why not, बड़ याद रखेगा, कि यह जो materials वाला पार्ट है, this is quite heavy, मतलब, literally heavy, मेरी machine time ले रही है, मेरी machine, जो है, it's a core i9, 10th generation, 64 GB of RAM, RTX 2070 super लगा हुआ है, उसके बाद भी, यह slow हो रहा है, by the way, 1TB की SSD भी लगी हुई है, NVMe, सही है, okay, M.2 NVMe, Samsung की वो भी, तो उसमें यह अगर heavy हो रहा है, तो फिर थोड़े हलके PC's पे ज्यादा problem करेगा, anyways, let's remove this, कुछ आसान सी चीज़ें करके दिखा दूँ थोड़ी सी आपको, so let's say मैं एक स्फेर बनाना चाह रहा हूँ, ball, ठीक, और हम इसको अगर यहां पर आएं, object में, revolve कर लें, तो यह आपकी एक ball बन जागी, अच्छा, एक और चीज़ के, इसको मैं fill पर कर रहा हूँ, और फिर revolve कर रहा हूँ, ठीक है, ओके, now, without any materials, मैं lighting में आपको एक चीज़ शो करना चाहूँगा, यह इसको मैंने on कर दिया है, ray tracing को, और let's change the light, over here, now, also मैं shadow इसका on कर रहा हूँ, और shadow below कर रहा हूँ, ठीक है जी, shadow bounce को थोड़ा सा, खोल दें, ताके shadow पूरा नज़र आए, plus, अब आजाएं, उपर थोड़ा सा, softness मैं इसकी बढ़ा रहा हूँ, so softness, याद रखीगा, plays a vital role, आपकी light कितनी ज़्यादा soft है, दूसरा light की जो rotation है, वो थोड़ी सी मैं change कर रहा हूँ, like, यहां कर रहा हूँ, और light की height को change कर रहा हूँ, ठीक है, और मैं अब softness और बढ़ा रहा हूँ, see this, this is so amazing, कसम से, और देखो तुस्छी क्या realism, और आप इसकी copies कर लें, छोटा करें, बढ़ा करें, जितने रखने आपने, आप रखते चले जाएं, मज़दार सी चीज़ है, anyways, एक और नया feature है, 3D का, और वो है, inflate, now inflate क्या है, जैसे, साशे होता है, फुला हूँ थोड़ा सा, वैसे, let's say, मेरे पास, एक object है, ये, और इस पर मैं, inflate लगा देता हूँ, तो ये बस इसने, फुला दिया, इसको मैं अगर rotate करके, आपको दिखाऊँ तो ये actually, इसने, just like, bevel होता है, आपके extrude में, वही चीज़ है, आप चाहें, तो इसकी depth कम कर दे, बस इससे कम नहीं होगी, वालियूम, आप इसका और कम कर सकते हैं यहां से, ठीक है जी, and that's it, और फिर वही सारी चीज़ें हैं, लाइटिंग वागरा, सारी की सारी वैसी ही हैं, और, this is something cool यार, नहीं, बहुत मज़िदार सी चीज़ें हैं आप बना सकते हैं, especially material वाला option जो है, वो बहुत amazing है, plus the best part is live preview, आपको मिल रहा है, पुराने वाले 3D में थोड़ा सा different था, एक खास window आ रही होती थी, उसके अंदर हम कर रहोते थे थे, लेकिन this is something cool, materials अगर आप use नहीं करेंगे, तो आपको system पे इतना ज़्यादा बोज फील नहीं होगा, but materials यूज़ करने पे थोड़ा सा heavy हो जाता है, और especially rate race अगर आप on करते हैं तो, I hope आप लोगों को ये update पसंद आई होगी, और करें कुछ, करके दिखाएं, जीएफेक्स MNation जो हमारा group है, जीएफेक्स Mentor Nation नीचे link दियावा है, प्लीज जोइन करें, काम शो करें अपना, और अगर आप लोगों कोई सवाल आत हो, तो मौँ आप ग्रूप पर आपर करके पूछे हो, ज्यादा आपको अच्छी help मिलेगी, आप ये वीडियो पसंद आई होगी, अगर पसंद आई होगी तो प्लीज लाइक करें, शेर करें दोस्तों के साथ, थेंक यू,